हेलो मेरी क्लास के प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों बहनों, आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान की very very most important question. अगर आप M P P S C, M P S I, M P police, Madhya Pradesh महिला पर्यवेक्षक, एमपी पटवारी भर्ती परीक्षा की तैयारी कर रहे हो तो आप सभी हमारे इस वीडियो को पूरा देखें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक आवश्यक सूचना। मेरी क्लास के प्रिय सभी छात्र एवं छात्राओं, भाइयों बहनों, आपके Lucky sir Unacademy पर पढ़ाते हैं रोज रात को नौ बजे, तो नौ पी एम पर पढ़ाते हैं। आप सभी Lucky sir की नौ बजे वाली क्लास को ज्वाइन जरूर करें, ठीक है। ये क्लास आपकी पूर्णतः निःशुल्क है बच्चों, फ्री क्लास है। आप सभी इस क्लास को ज्वाइन करें। इस क्लास में आपको मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश सामान्य विज्ञान, सामान्य हिंदी, सामान्य गणित, सामान्य रीजनिंग, सामान्य कंप्यूटर आदि विषयों की तैयारी कराई जाएगी। आप सभी रात को नौ बजे वाली क्लास को अटेंड करें। क्लास अटेंड करने के लिए आप सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएँ, Lucky sir को Unacademy पर फॉलो करें, आपको हमारी क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मेरे भाइयों बहनों, अगर आपने अभी तक अपने मोबाइल में Unacademy app को इंस्टॉल नहीं किया है तो Unacademy app को इंस्टॉल करें। सिलेक्ट your goal करना, M P P S C Vyapam, referral code डाल देना बच्चों Lucky sir, आपकी फ्री क्लास अनलॉक हो जाएंगी। मेरे भाइयों बहनों, अगर आप मध्य प्रदेश के टॉप एजुकेटरों से पढ़ना चाहते हैं तो Unacademy का Subscription लें। अगर अभी आप Subscription ले तो ऑफर चल रहा है, एक साल का Subscription लोगे तीन महीने अतिरिक्त मिलेंगे, दो साल का लोगे चार महीने अतिरिक्त मिलेंगे। Subscription जरूर लें। Subscription लेने के लिए कोड यूज करें Lucky sir. मेरे भाइयों बहनों, अगर आप Unacademy का Subscription लेते हो, Unacademy पर किसी भी एजुकेटर, अगर आप Unacademy का Subscription लेते हो तो Unacademy पर किसी भी एजुकेटर की क्लास को अटेंड कर सकते हो। और बच्चों, Unacademy पे कोई सा भी बैच स्टार्ट होता है, आप किसी भी बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, इसलिए आप सभी Unacademy का Subscription जरूर लें। मेरे भाइयों बहनों, उपरोक्त हमारे प्लान है, कोई सा भी प्लान सेलेक्ट करें, Subscription लें। Subscription लेने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, Subscription लिंक पर क्लिक करें, Subscription लें, रेफर कोड डालेंगे बच्चों कैपिटल में Lucky sir, ठीक है। अब करते हैं वीडियो स्टार्ट आज का। अब पहला क्वेश्चन देख रहे हैं आज स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा। आंसर जानते हैं तो आप लोग हमें कमेंट करके बताएंगे। मेरे भाइयों बहनों, बहुत अच्छे क्वेश्चन है, एग्जाम में आपके आ सकते हैं, ठीक है। आंसर जानते हैं तो आप सभी कमेंट करेंगे बच्चों। यहाँ पर हम सोलह क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर कमेंट करके बताओगे आपने कितने सही आंसर दिए। भारत में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने के लिए प्रसिद्ध स्थान चेरापूंजी किस राज्य में है? आपको बताना है भारत में सबसे ज़्यादा वर्षा चेरापूंजी में होती है। चेरापूंजी किस राज्य में आता है? आपके पास चार ऑप्शन आ रहे हैं स्क्रीन पर, आंसर जानते हैं तो आप लोग हमें कमेंट करके बताएं। क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा है स्क्रीन पर।
तो सबसे अधिक वर्षा की बात चल रही है, सबसे सर्वाधिक वर्षा यानी सबसे अधिक कहाँ पे होती है? चेरापूंजी में होती है। चेरापूंजी कहाँ पर आता है आपका? आंसर आ चुका है आपका, वेरी गुड एक्सीलेंट। नोट कर लो यहाँ पे बी ऑप्शन, डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा आप सभी का, डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा आपका मेघालय, मेघालय यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब आप लोग हमें कोई बता सकता है कि भारत के किस राज्य में सबसे कम वर्षा होती है? कोई बताएगा? अगर जिला की बात करें तो अपना भिंड जिला है, मध्य प्रदेश को भिंड जिला की गोहद तहसील में सबसे कम बारिश होती है भिंड जिला में। अगर हम बात करें कि किस राज्य में सबसे कम बारिश होती है तो नोट कर लो राजस्थान के थार मरुस्थल में सबसे कम बारिश होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगाते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सोलहवां। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है मेरे भाइयों बहनों। शरद जोशी पुरस्कार निम्न में से किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? आपके पास चार ऑप्शन हैं, आंसर जानते हैं तो आप हमें कमेंट करके बताओगे क्वेश्चन नंबर सोलहवें का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। शरद जोशी पुरस्कार निम्न में से किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? क्वेश्चन नंबर सोलहवां है स्क्रीन पर। मेरे भाइयों बहनों आप सभी आंसर जानते हैं, जल्दी से कमेंट करें सोलहवें का करेक्ट आंसर क्या होगा, नोट कर लें। यहाँ पे ए ऑप्शन करेक्ट होगा, निबंध संस्मरण व्यंग लेखन, ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर सत्रहवां। आंसर जानते हैं तो आप सभी कमेंट करेंगे। एकलव्य पुरस्कार किसे दिया जाता है? कोई बताएगा एकलव्य पुरस्कार किसे दिया जाता है? Very very most important question है, आपके एग्जाम में आ सकता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। आंसर जानते हैं तो आप सभी कमेंट करके बताओगे एकलव्य पुरस्कार किसे दिया जाता है, तो नोट कर लो ए ऑप्शन करेक्ट होगा, जूनियर खिलाड़ियों को दिया जाता है। अब आप लोग हमें कमेंट करके बताओगे एकलव्य पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ, कब प्रारंभ हुआ सन बताएं हमें कमेंट करके, एवं किस आयु वर्ग के खिलाड़ियों को दिया जाता है, अब हमें आप बताएंगे कमेंट करके। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर अठारहवां। विक्रम पुरस्कार किसे दिया जाता है? मेरे भाइयों बहनों आंसर जानते हैं तो आप सभी कमेंट करके बताओगे विक्रम पुरस्कार किसे दिया जाता है। आपके स्क्रीन पर चार ऑप्शन शो हो रहे हैं, आंसर जानते हैं तो आप सभी जल्दी से कमेंट करें। विक्रम पुरस्कार नोट कर लो मेरे भाइयों बहनों, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, सीनियर खिलाड़ियों को दिया जाता है। विक्रम पुरस्कार किसे दिया जाता है? सीनियर खिलाड़ियों को दिया जाता है। आप लोग हमें कमेंट करके बताओगे विक्रम पुरस्कार की विक्रम पुरस्कार कब प्रारंभ हुआ, किस आयु वर्ग के खिलाड़ियों को मिलता है, कोई बताएगा हमें कमेंट करके जल्दी जल्दी बताओ, आपके सारे कमेंट चेक किए जाएंगे। मेरे भाई बहनों क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है स्क्रीन पर। विश्वामित्र पुरस्कार किसे दिया जाता है? कोई बताएगा विश्वामित्र पुरस्कार? आपके पास लगातार चार ऑप्शन आ रहे हैं बैक टू बैक, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, विश्वामित्र पुरस्कार किसे दिया जाता है? कोई बताएगा?
यहाँ पे नोट कर लो, यह क्वेश्चन नंबर 19 का करेक्ट आंसर क्या होगा। विश्वामित्र पुरस्कार किसे दिया जाता है बच्चों? प्रशिक्षकों को मिलता है। किसको मिलता है? प्रशिक्षण के लिए प्रशिक्षकों को यहाँ पे दिया जाता है, ठीक है। किसे दिया जाता है? प्रशिक्षकों को दिया जाता है आपका विश्वामित्र पुरस्कार। आप में से कोई बताएगा ये कब प्रारंभ हुआ? कोई बताएगा ये कब प्रारंभ हुआ? कोई बताएगा ये कब प्रारंभ हुआ मेरे भाइयों बहनों? और किस आयु वर्ग में तो इसमें नहीं आएगा, ये प्रशिक्षकों को मिलता है, आयु का इसमें कोई वो नहीं है कि किस आयु का होना चाहिए प्रशिक्षक, लेकिन आपको एक कमेंट करके बताना है कि विश्वामित्र पुरस्कार कब से प्रारंभ हुआ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। रातापानी बांध में स्थित है, आपको बताना है मध्य प्रदेश में रातापानी बांध। क्वेश्चन अक्सर आता है एग्जाम में, कौन से जिले में आता है। Very very most important question है, आपके आंसर में क्वेश्चन एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आप में से कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लें मेरे भाइयों बहनों। रातापानी बांध कहाँ पे है तो नोट कर लो, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा, रायसेन जिले में है बेतवा नदी पर। रातापानी बांध किस जिले में है तो नोट कर लो, रायसेन जिले में है बेतवा नदी पर। बेतवा नदी कहाँ से निकलती है? कोई बताएगा बेतवा नदी कहाँ से निकलती है? बेतवा नदी रायसेन के कुमरा गांव से निकलती है। कहाँ से निकलती है? रायसेन की कुमरा गांव से। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें ट्वेंटी वन, एक विषम अंक ज्ञात करना आपको बताना है कमेंट करके, इनमें से कौन सा अंक विषम है। आपके पास चार ऑप्शन है, ninety nine, one two six, one zero nine, four five. कोई बताएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे भाइयों बहनों? नोट कर लें यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा। विषम यहाँ पे आपका सी ऑप्शन करेक्ट होगा। आपकी 109 कैसी संख्या है? 109 कैसी अभाज्य संख्या है? 109 अभाज्य है, बाकी सभी भाज्य हैं आपकी, इसलिए आपका 109 यहाँ पे राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दे 22। मेरे भाइयों बहनों आंसर जानते हैं तो आप सभी कमेंट करके बताओगे। लुप्त संख्या चुनकर यहाँ पे खाली स्थान पर क्या आएगा, आप में से कोई बताएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? ठीक है, नोट कर लें, मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपके पास चार ऑप्शन है, चौहत्तर, छिहत्तर, तिहत्तर, पचहत्तर। ठीक है बच्चों, मैं बता दूं आपको, आंसर जानते हैं तो आप कमेंट कर, करके बताएं। दो दूनी चार और एक जोड़ दिया, पाँच दूनी दस, एक माइनस कर दिया, नौ दूनी अठारह, एक जोड़ दिया, नौ फिर है उन्नीस दूनी अड़तीस, एक माइनस कर दिया, प्लस माइनस हो रहा है, सैंतीस दूनी चौहत्तर, एक जोड़ दोगे पचहत्तर। यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा बच्चे, यहाँ पे नोट कर लो, डी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, पचहत्तर होगा। यहाँ पे क्या करना है, प्लस एक होगा ऐड यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर ट्वेंटी थ्री।
मेरे भाइयों बहनों, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है। आंसर जानते हैं, कमेंट करेंगे। निम्नलिखित में से कौन आयोडीन तथा पोटेशियम का प्रचुर स्रोत है? कोई बताएगा मेरे भाइयों बहनों? क्वेश्चन नंबर स्क्रीन पर है ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री का करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर जानते हैं तो आप सभी हमें कमेंट करके बताओगे मेरे भाइयों बहनों। अगर आपके एग्जाम में आता है क्वेश्चन, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। नोट कर लीजिए, यहाँ पे ट्वेंटी थ्री का आपका ए ऑप्शन करेक्ट होगा आपका केल्प। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर ट्वेंटी फोर। मेरे भाइयों बहनों, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है, कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। नाभिकों में संरचित धागे जैसी संरचनाएं कहलाती हैं। कोई बताएगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर जानते हैं, कमेंट करेंगे। यहाँ पे नोट कर लें, डी ऑप्शन करेक्ट होगा, क्रोमेटिन। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें ट्वेंटी फाइव, केवल पादिक पादप कोशिकाओं में पाए जाने वाले कोशिकांग का नाम बताइए। कोई बताएगा ट्वेंटी फाइव का करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे भाइयों बहनों? अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। नोट कर लें, अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे नोट कर लें, करेक्ट आंसर क्या होगा ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव का नोट कर लो, यहाँ पे सी ऑप्शन करेक्ट होगा आप सभी का लवक। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें ट्वेंटी सिक्स। मेरे भाइयों बहनों, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है, नोट कर लीजिए। पृथ्वी पर आदमी द्वारा लगाया गया दाब न्यूनतम होता है। कोई बताएगा ट्वेंटी सिक्स का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे भाइयों बहनों? अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा, नोट कर लें। ट्वेंटी सिक्स का करेक्ट आंसर क्या होगा मेरे भाइयों बहनों? यहाँ पे नोट कर लो, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, नींद की स्थिति में जब लेट लेटता है, नोट कर लो, बी ऑप्शन करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं ट्वेंटी सेवन। मेरे भाइयों बहनों, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आप में से कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। अनुवांशिकी की इकाई है बच्चों, कोई बताएगा ट्वेंटी सेवन का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? पंद्रह सेकंड का समय आप सभी के पास मेरे भाइयों बहनों, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आप में से कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। नोट कर लें, ट्वेंटी सेवन का करेक्ट आंसर क्या होगा? बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा आपका जीन। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर आज का क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। मेरे भाइयों बहनों, प्रॉमिस करो बच्चों, अगर आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बनता है, आप में से कोई भी गलत आंसर नहीं देगा। नोट कर लें, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। निम्नलिखित में से कौन विद्युत धारा प्रभावित होने की अनुमति नहीं देता है? नहीं देता है। अगर आपको आंसर आता है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएँ। ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का नोट कर लें यहाँ पे मेरे भाइयों बहनों, डी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका आसुत जल, यहाँ पे राइट आंसर होगा आसुत जल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन लगा दें स्क्रीन पर ट्वेंटी नाइन, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा मेरे भाइयों बहनों। अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है आप सभी करेक्ट आंसर देंगे। निम्नलिखित में से कौन जैव संहति ईंधन ऊर्जा का स्रोत नहीं है? कोई बताएगा ट्वेंटी नाइन का करेक्ट आंसर क्या होगा? मेरे भाइयों बहनों, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है आप सभी करेक्ट आंसर बताएंगे, जल्दी से कमेंट करके आंसर दें। नोट कर लें, ट्वेंटी नाइन का बी ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, नाभिकीय ऊर्जा। नेक्स्ट क्वेश्चन लगा देते हैं स्क्रीन पर, क्वेश्चन नंबर थर्टी, रात्रिचर पक्षी का एक उदाहरण है। कोई बताएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी का यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? मेरे भाइयों बहनों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है, कोई भी यहाँ पे गलत आंसर नहीं देगा। नोट कर लें, ए ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, उल्लू होगा, ठीक है। मेरे भाइयों बहनों, सोलह क्वेश्चन हो चुके हैं आज की वीडियो में। अब आप लोग हमें कमेंट करके बताएं सोलह क्वेश्चनों में आपने कितने सही आंसर दिए। मेरे भाइयों बहनों, अगर आप हमारी क्लास को पहली बार देख रहे हो तो आप सभी हमारे वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं, ठीक है। और मेरे भाइयों बहनों, अगर आप नए हैं, पहली बार हमारे चैनल पर क्लासेस देख रहे हो तो आप सभी Lucky sir के ऑफिशियली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद घंटी दबा दें, जिससे कि आपको हमारी लेटेस्ट क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। हम आपसे फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी।